एशिया के सबसे अमेर शक्स और रिलाइंस इंडरस्ट्री के मालेक मुकेश अंबानी की माँ कोकिला बेन किसी पहचान की महताज नहीं है। दरसल वे लाइमलाइट से दूर रहती हैं, लिकिन कई बार उन्हें सामाजी कारियों के दौरान देखा जा सकता है। कोकिला बेन अमबानी का जन साल 1934 को एक बेहधी साधारन और अशिक्षित परिवार में हुआ था। परिवारिक समस्याओं के कारण वह सिव दसमी क्लास तक ही पढ़ पाई थी। हाला कि उनके पती धीरुभाई अमबानी ने उनके लिए घर पर ही इंग्लिश टीचर का बंदवस कर दिया था, जिसके कारण उन्होंने इंग्लिश सीखी है। मुकेश अमबानी के पिता धीरुभाई अमबानी कोकिला बेन को लखी मांगते थे और यही कारण था कि वो अपने सभी नए कारियों की शुरुवात उनके हाथों से ही कराते थे। कोकिला बेन अमबानी एकदम शुद्ध शाकाहारी है और उनके घर में किसी को भी मांस मचली लाने की अनुमती नहीं है। यहां तक कि मुकेश अमबानी खुद भी शुद्ध शाकाहारी है। एशिया के सबसे अमीर शक्स मुकेश अंबानी की माम महंगी और लग्शरी कारों की शौकीन है। उनकी पसंदीदा कार मर्सडीज बेंस है जबकि मुकेश के पिता धीरुभाई अंबानी को लिमोजन पसंद थी। 84 वर्ष ये कोकिला बेन घूमने फिरने की काफी शौकीन है। वह साल में एक नए एक बार विदेश घूमने जरूर जाती है। वह अकसर लंडन और स्विजर लेंट में घूमना पसंद करती है। दरसल बताया जाता है कि धीरुभाई अंबानी को भी घूमने का काफी शौक था। और यही कारण है कि अब कोकिला बेन अंबानी को भी ये आदत लग चुकी है। या शेर करना ना पूले इस तरह की तमाम रोचक और अंसुनी कहानियों के लिए हमारे चानल हिस्टोरिकल इंडियन्स को जरूर सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को टैक करें ताकि आप हर अपडेट पर बने रहें और आपको हर अपडेट मिलता रहें घर पे रहें, स्वस्त रहें, नमशकार